अस्सलाम वालेकुम हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सबकी दुआओं से मैं भी बढ़िया हूँ। तो आज के व्लॉग में मैं आपके साथ कुछ डिफरेंट स्टोरी अपनी शेयर करना चाहूँगी। तो एक क्राफ्ट लवर होने के साथ साथ मैं हूँ एक हाउसवाइफ़ और दो बच्चों की मदर। तो मेरे बच्चे अभी काफ़ी छोटे हैं और उनके लिए टाइम निकालना भी मेरे लिए काफ़ी ज़रूरी है। और एज़ यूजुअल आपको अपने हस्बैंड को टाइम देना तो होता ही है। और इसके अलावा घर के सारे काम मुझे खुद करना पसंद है तो उसमें भी काफ़ी टाइम चला जाता है। तकरीबन मेरे बारह, साढ़े बारह के करीब घर का सारा काम ख़त्म हो जाता है। तो उसके बाद नमाज़ के लिए थोड़ा सा टाइम देना वो भी आपको फ़र्ज़ है, उसमें भी आप कोताही नहीं कर सकते या डिले नहीं कर सकते। तो उसके बाद जब भी मुझे फ़्री टाइम मिल जाता है, समायरा का सोने का टाइम होता है, एक से दो घंटा वो सो जाती है, तब मुझे थोड़ा सा फ्री टाइम मिल जाता है। तो उस टाइम में या तो मुझे सोना चाहिए या फिर मुझे टीवी देखना चाहिए या फिर स्क्रॉलिंग करना चाहिए। तो इन सारे ऑप्शंस में से मैं पसंद करती हूँ अपने टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़ करना। तो इस टाइम को आप अच्छे से यूटिलाइज़ कैसे करोगे? तो मैं अपने क्राफ्ट का जो भी काम होता है इसी टाइम में करती हूँ। जो भी मुझे बनाना होता है मैं वो बना लेती हूँ। उसे शूट का अगर काम होता है तो उसे शूट करने का टाइम भी मुझे तभी मिलता है, क्योंकि जब बच्चे होशियार हो जाते हैं तो फिर आपका पूरा टाइम, पूरा ध्यान उसी में लग जाता है, फिर आप कुछ नहीं कर सकते। तो वीडियोस बनाने में काफ़ी टाइम जाता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बिना मत जाए और इस वैल्यूएबल कंटेंट को सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। तो इसके अलावा मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी अपना एक एक्सपीरियंस। तो अगर आप भी फ़ूड लवर हो, आपको बाहर खाना बहुत पसंद है, तो आप इसे ज़्यादातर अवॉइड करें तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि बाहर का खाना ना तो हेल्दी होता है और ना ही फ्रेश होता है। मेरा इस तरह का एक एक्सपीरियंस रहा। परसों मुझे थोड़ा सा ज़्यादा काम था तो उसके वजह से मैं घर पे खाना नहीं बना पाई और बाहर खाने के लिए हम चले गए। तो जहाँ पर मैंने खाना खाया ना, ये थाल थी पाँच पाँच सौ रुपये की दो थाल, मतलब ढाई सौ रुपये की एक थाल है ये, और दो थाल का टोटल प्राइस हुआ फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो इतने पैसे पे करने के बाद, इतना बिल पे करने के बाद भी आपको आपका सेटिस्फेक्शन वाला खाना नहीं मिलता। इसमें ना तो टेस्ट था और ना ही ये फ्रेश था, तो ना ये मुझे डाइजेस्ट हुआ। तो मेरी राय है कि अगर आप बाहर जाते हो खाने के लिए तो पहले आप अच्छे से देख लो कि जहाँ पर आप खाने वाले हो उनका किस तरह का फीडबैक है या रिव्यूज़ किस तरह के हैं उस वाले होटल के या रेस्टोरेंट के, तभी अगर अच्छा रिव्यू होता है तभी आप वहाँ पर जाएँ, वरना अगर आप बाहर खाते हो ऐसी जगहों पर तो आप सिर्फ पैसे वेस्ट करने वाले हो।
तो मेरी राय है कि अगर आप आपके कुछ पैसे भी अगर खाने पर या अपनी शॉपिंग पर लगा रहे हो तो एक से दो बार ज़रूर सोच लेना कि आप जो शॉपिंग कर रहे हो वो ज़रूरी है, जहाँ पर आप खाने वाले हो वो अच्छा है या नहीं। क्योंकि एट the end आपको हर चीज़ का हिसाब देना है। छोटी से छोटी चीज़ भी अगर हम बेकार में ख़रीदते हैं, जो हमारे फजूल खर्ची जो हम करते हैं ना, उसका हमें हिसाब देना है। तो आपको माइंड में सेट कर लेना चाहिए कि हम ये जो ख़रीदने वाले हैं, ये ज़रूरी है या नहीं, क्योंकि हमें अपनी आखिरत का भी ध्यान रखना चाहिए अपनी इस दुनिया के साथ साथ। अगर आप शादीशुदा हो, आपके हस्बैंड लाखों कमाते हो, काफ़ी आप वेल एजुकेटेड फैमिली से हो, आप वेल सेटल हो, तब भी मुझे लगता है लड़कियों को अपने लिए कुछ करना काफ़ी ज़रूरी है। लड़कियों को मेंटली, इमोशनली, फिज़िकली स्ट्रॉन्ग होना काफ़ी ज़रूरी है और इसी के साथ साथ आजकल के दौर में तो फाइनेंशियली भी आपको स्ट्रॉन्ग होना काफ़ी ज़रूरी है। भले आपके हस्बैंड कितना भी कमाते हो, भले आपके पापा, आप शादीशुदा नहीं हो तो आपके पापा कितना भी कमाते हो, आपकी मदर भी कमाती हो, तब भी मुझे लगता है लड़कियों को खुद के लिए कुछ करना ज़रूरी है। क्योंकि जब आप अपने खुद के पैसे होते हैं ना तो उसकी जो एक खुशी होती है खर्च करने की या उसे बचाने की, जो आपका दिली सुकून होगा ना, वो सबसे बढ़कर होगा। तो मेरी राय में आप घर का काम करने के बाद फ्री टाइम में जब भी आपको टाइम मिलता है, आप कुछ ना कुछ ज़रूर करें अपने अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। अब जैसा कि मेरा इंटरेस्ट है handmade आइटम्स बनाने में, मुझे काफ़ी टाइम से मतलब जब से मुझे समझ आई है ना, तब से मुझे इसी काम में इंटरेस्ट है ना। मैंने ज़्यादा पढ़ाई की, मेरा इंटरेस्ट सिर्फ़ और सिर्फ handmade आइटम्स में होता था। जहाँ कहीं मुझे handmade कोई चीज़ दिखी, बस उसको कैसे बनाना है, कैसे सीखना है, उसी पे मेरा कंसंट्रेट जाता था। और अब तो वो सेल होती है तो मुझे और अच्छा लगता है कि मेरे बनाए हुए प्रोडक्ट लोगों को पसंद आते हैं। इतने प्यारे प्यारे फीडबैक मिलते हैं ना कि मुझे और ज़्यादा काम करने का मन करता है।